Royal Global विश्वविद्यालय के इस शिक्षा के मंदिर में आप सभी का मैं अपनी ओर से बहुत स्वागत और धन्यवाद करता हूँ और विशेष करके इस विश्वविद्यालय के सभी बंधुओं का, जिन्होंने मुझे आज आपके सामने खड़े होकर कुछ अपनी बात और कुछ आपकी बात सुनने का मौका दिया। आज मैं सोचता हूँ जिन्होंने और जिनके परिवार ने इस विश्वविद्यालय का भूमि पूजन किया और जिस रूप में इसको खड़ा किया, मैं आपके संपूर्ण परिवार का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। इस विश्वविद्यालय के चांसलर साहब आदरणीय ए के पंसारी जी, आपके सहयोगी वो भी ए के, दोनों का नाम एक ही है, वो मोदी हैं, आप पंसारी जी हैं। ये भी एक सौभाग्य की बात है। अभी वाइस चांसलर साहब ने अपनी बात रखी, एसपी सिंह साहब, और शिक्षा के क्षेत्र में जिनका एक लंबा अनुभव है, जिन्होंने विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में भी, और मैं सोचता हूँ शिक्षा के क्षेत्र में इस राज्य में एक विभूति के रूप में आदरणीय चौधरी साहब भी हमारे बीच में पधारे, मैं उनका स्वागत करता हूँ। आप सभी एक शिक्षा परिवार से जुड़े हुए गुरुजनों और यहाँ अध्ययनरत प्यारे भाइयों और बहनों, मैं यहाँ जो अपनी बात कह रहा हूँ शिक्षा के मंदिर में कह रहा हूँ, और मैं विशेष करके जिन्होंने इस शिक्षा के पौधे को लगाने का मन बनाया, दुनिया में सब काम हो सकता है, लेकिन इससे पवित्र काम दुनिया में कोई नहीं है जो शिक्षा का मंदिर है। मैं सोचता हूँ कि आज भी बिरला जी को राजस्थान याद करता है, तो उनकी उस सोच को कि बहुत बड़े इंडस्ट्रीज थे, बहुत बड़े परिवार के व्यक्ति थे, लेकिन उन्होंने पिलानी में जो विद्या का मंदिर का जो पौधारोपण किया, आज उस विद्यालय से हजारों लाखों बच्चे देश और दुनिया में उस संस्था का भी नाम कर रहे हैं और संपूर्ण राजस्थान का भी मान और सम्मान बढ़ा रहे हैं। इसलिए राजस्थान उनके प्रति बहुत कृतज्ञ है। वैसे ही आपने अपने दिमाग में ये सोच लेकर के कि हम व्यवसाय तो करते ही हैं, अपने और अपने जीवन को चलाने के लिए हम और औद्योगिक भी चलाते हैं, लेकिन उसके साथ अगर एक विद्या का या मंदिर चला दिया जाए जहाँ पत्थर की मूर्तियाँ नहीं बनती है, जहाँ सजीव मूर्तियाँ गढ़ी जाती है। वो काम बहुत ही पुण्य का काम है जिसको आपने अपने हाथ में लिया। मैं संपूर्ण समाज की ओर से, देश की ओर से और आसाम की जनता की ओर से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ आपके इस विचार का। मैं सोचता हूँ जैसा अभी आपने कहा कि इस विद्यालय को राजस्थान के एक राज्यपाल शिवचरण जी माथुर के समय आपने इस पौधे को प्रारंभ करने का मन बनाकर आगे बढ़े। मेरा भी सौभाग्य है कि वो मेरे मुख्यमंत्री के रूप में और मैं उनका एक विधायक के रूप में उसी सदन में उनके साथ रह कर के उन जैसे महापुरुषों से कुछ सीखने का प्रयत्न किया। चाहे मैं किसी भी पार्टी का हूँ, वो किसी भी पार्टी का है, पर जिन्होंने देश निर्माण में और इस लोकतंत्र को निर्माण में जो कुछ भी उन्होंने अपना जीवन का समर्पण किया है, वो हमेशा हमेशा राजस्थान की जनता याद रखती है। उनके ससुर जी वर्मा जी, जिन्होंने इस आज़ादी के जंग में जितने कष्ट भुगते हैं, शायद उसकी अगर आप पढ़ना शुरू करें तो आपके रोंगटे काम जाएंगे कि देश की आज़ादी के लिए किस प्रकार से अपने सर्वस्व जीवन को लगा करके भी आज़ादी के जंग में जिस प्रकार से उसी परिवार से शिवचरण जी भी एक व्यक्ति हमारे सामने आए। मैं सोचता हूँ कि यहाँ आपने कहा कि पचपन सौ से अधिक विद्यार्थी पढ़ रहे हैं, इतनी फैकल्टी है, लेकिन मैं जानता हूँ शिक्षा के मंदिर का सबसे जो बड़ा काम है, जिस पर ये जितने भी गुरुजन यहाँ बैठे हैं, मेरा सौभाग्य किसी विश्वविद्यालय का अध्यापक बनने का नहीं मिला, लेकिन मैं एक स्कूल अध्यापक में रहा हूँ और मैं ऐसा मानता हूँ कि दुनिया में और किसी को पूजा जाता है कि नहीं, मैं नहीं जानता हूँ, पर शिक्षा अगर ईमानदारी से सेवा करता है तो उसका विद्यार्थी उसकी पूजा करता है, उसकी सेवा करता है, क्योंकि वो जिस तरह से तराशता है। आप तो यहाँ विश्वविद्यालय में पढ़ते हो या पढ़ाते हो, पर हमें उस फटी धोती वाले ने भी जिसने पढ़ाया है वो भी आज हमारे मन मानस पे टिका हुआ है कि उसने हमको गढ़ने का प्रयास किया। चप्पल टूटे थे, धोती फटी थी, लेकिन जो इंसानियत के गुण डालने का उस व्यक्ति ने प्रयास किया वो ज़िंदगी भर की हमारी दौलत बन गई। इसलिए उस गुरु का निरंतर सम्मान होता रहता है। मैं चाहता हूँ कि निश्चित रूप से हमारे ध्यान में इस बात का रहे कि ईश्वर ने हमें किसी पवित्र काम के लिए यहाँ भेजा है।
मैं सोचता हूँ दुनिया में और कोई इंडस्ट्रियलिस्ट बन सकते हैं, कॉरपोरेट जगत के बहुत बड़े आदमी हो सकते हैं, लेकिन मैं सोचता हूँ कि शिक्षक जीवन का अगर ईमानदारी से पालन किया जाए तो जो संतोष इस लाइन में मिलता है दुनिया में कहीं नहीं मिलता है। यह पता नहीं सौभाग्य है इसका, चाहे वो प्रारंभ में था, लोग कहते हैं पुराने ज़माने में, ऐसा नहीं है। आज भी जो अध्यापक अपने बच्चे को पूरा तन्मय होकर के पढ़ाता है और बच्चे को तराशने का प्रयास करता है, वो बच्चा अमेरिका रहे चाहे वो यूरोप में रहे, वो अपने गुरु को हमेशा सम्मान करता है, क्योंकि वो इस एहसान को भूल नहीं सकता है कि जिन हाथों में जिन लोगों ने उसे तैयार किया वो उसकी सबसे बड़ी दौलत बनी है। तो मैं सोचता हूँ सबसे, और इसलिए मैं आप सबसे भी, वैसे आप सब लोग कर रहे हैं जैसा आपने, पर मैं सोचता हूँ कि हमारे विद्यार्थी में कुछ गुणों का विकास होना चाहिए, उस पर हमारा ध्यान जाना चाहिए। मैं सोचता हूँ कि ये सेवा सबसे पहला काम है। इस भारतीय संस्कृति ने आदमी बड़ा है या छोटा है, लखपति है या कम है, लेकिन सेवा का भाव गरीब से गरीब व्यक्ति के मन में भी अगर संस्कारों ने डाला है तो इसके कारण से भारत जाना जाता है। फिर समर्पण होना चाहिए उसका। फिर सादगी जीवन का सबसे बड़ा आभूषण है। मैं सोचता हूँ अगर हमने सब कुछ कमाया और अपनी सादगी नहीं सीखी तो मैं सोचता हूँ बाकी के लिए आप कोई प्यार के हकदार नहीं बनोगे, क्योंकि अभी बाकी लोग बहुत पीछे हैं। बाकी लोग अभी बहुत आगे बढ़ाने के लिए प्रयत्न करना है और इसलिए सादगीपूर्ण जीवन से ही हम उनको अपने साथ जोड़ सकते हैं। इस देश की जो सबसे बड़ी आवश्यकता मैं महसूस करता हूँ वो सुचिता है। हमने बहुत कुछ प्राप्त कर लिया, लेकिन अगर सुचिता प्राप्त नहीं की तो हम देश को बहुत आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। हमारे पास सब कुछ है, लेकिन अगर हमारी सुचिता हमारे पास नहीं रही और हमारे बच्चे में नहीं आई तो कितना भी पैकेज प्राप्त कर लेगा, वो अपने परिवार को पाल देगा, अपनी मकान बना लेगा, अपना साधन जुटा लेगा, लेकिन अगर उसने सुचिता नहीं रहे तो देश नहीं बना सकेगा। इसका उसे हमेशा ध्यान रहना चाहिए कि आखिर देश तो मेरे प्रयत्न से बनेगा। तो मैं सोचता हूँ वो सुचिता हमारी रहे, संस्कार रहे, सरलता रहे, स्वावलंबन रहे। और सबसे ज़्यादा जो मैं एज ए शिक्षक के रूप में मैंने अनुभव किया वो है कि सकारात्मक सोच। इस देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य कोई मानता हूँ तो इस देश में नकारात्मकता ने एक तरह से वर्चस्व बना लिया। हर चीज़ में से नकारात्मक निकालने का प्रयत्न करते हैं, इससे अच्छा लगेगा, ताली पीट देंगे, इससे बनेगा कुछ नहीं। सकारात्मक सोचने से ही बनेगा। मैं ऐसा मानता हूं कि प्रभु ने ऐसा एक भी व्यक्ति पैदा नहीं किया जिसमें गुण नहीं दिया हो।
जिसको हम चोर कहते हैं ना, उसमें भी प्रभु ने कोई न कोई गुण पैदा किया है। अगर उसको तराशने वाला यह गुरु उसके उस गुण को तराशने का प्रयत्न करे तो उसकी जीवन की दिशा बदलने की ताकत उसमें है। तो मैं सोचता हूँ कि संस्कार और शुचिता, इन गुणों को हम कैसे पैदा करें, इसके बारे में ज़रूर विचार करें। मैं सोचता हूँ कि इस शिक्षा के, उच्च शिक्षा के इस मंदिर में हम सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक और तकनीकी विकास की ओर हमारा ध्यान है, जिससे हम आगे का देश कैसा बनेगा इन गुणों से परिपूर्ण करेंगे, तब ये बालक में ये सब चीज़ें आएगी कि उसमें संस्कृति के प्रति भी सम्मान हो, वो देश की राजनीति को भी समझे। देश की राजनीतिक लोकतांत्रिक तरीका है, जब तक हमारा मतदाता ईमानदारी से और दिमाग से वोट देना नहीं सीखेगा तब तो वो लोकतंत्र का भला नहीं कर सकता है। किसी व्यक्ति का भला कर सकता है, किसी पार्टी का भला कर सकता है, पर वो देश का भला नहीं कर सकता। हमारे यहाँ से पैदा हुआ बच्चा देश के लोकतंत्र के मूल्यों को स्थापित करे, जिंदगी में उसके लिए संघर्ष करे और वास्तव में वो नीचे के व्यक्तियों को भी अपने लोकतंत्र के अधिकार का सही उपयोग करना उसे आ जाए, तो मैं सोचता हूँ सबसे बड़ी देश की सेवा होगी। आपने कौशल विकास की दृष्टि से भी निरंतर यहाँ प्रयत्न कर रहे हैं और आज की आवश्यकता है। आज की सबसे बड़ा चुनौती है वो बेरोजगारी है। इस बेरोजगारी के लिए सारे के सारे लोग सरकारी नौकरी प्राप्त करेंगे, ये न पहले संभव हुआ, न आज होगा, न कल हो सकता है। लेकिन उसमें इतना विकास और इतना कौशल तो आए कि वो जहाँ भी खड़ा रहे, नौकरी के लिए नहीं खड़ा रहे, नौकरी देने के लिए उसकी ताकत बने, तब हम मानेंगे कि हमने इस संस्था से जिन बच्चों को भेजा है उनका इतना कॉन्फिडेंस पैदा करके भेजा है कि हमें इधर उधर झांकने की ज़रूरत नहीं है। मुझ में इतनी क्षमता है कि मैं 25 लोगों को और अपने साथ काम दे करके खड़ा कर सकता हूँ। इसके बारे में विचार करना चाहिए। इसके लिए आपके यहाँ निरंतर कार्यक्रम होता है। मैं सोचता हूँ ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये मैं सीखा हूँ किसी न किसी सामने वाली मूर्ति को देख करके, भाषण को देख करके नहीं सीख पाया हूँ। और कोई ये सोचे कि मैं भाषण से सिखा दूंगा, बहुत बड़ी गलती करेगा। मॉडल सामने रखना पड़ेगा, तब तो व्यक्ति अपने आप उसको पकड़ लेगा। और मैं सोचता हूँ कि हम जब व्यक्ति निर्माण के इस महान यज्ञ में लगे हैं, ये जो विद्या के मंदिर हैं, अब वो तक्षशिला और नालंदा इतना प्रसिद्ध था तो क्यों था? केवल इसलिए तो नहीं थे कि वहाँ नौकरी देने वाले लोग तैयार होते थे। दुनिया के लोग वहाँ आते थे तो नौकरी पाने के लिए नहीं आते थे, अपने जीवन को सार्थक बनाने के लिए आते थे कि मनुष्य जब पैदा हुए हैं तो इसका कोई अर्थ है, और उस अर्थ को साकार करने के लिए इन विश्वविद्यालयों ने जिस प्रकार से अपना मापदंड बनाया, वैसा ही हम लोगों को भी निरंतर प्रयत्न करना चाहिए। दिमाग के सामने एक हमेशा टारगेट रहना चाहिए कि मुझे इस ऊंचाई तक अपने विद्यार्थी को ले जाना है, तब हम अपने आप में सोचेंगे कि निश्चय। मुझे बहुत प्रसन्नता हुई कि आप अपने इस विश्वविद्यालय में विभिन्न प्रकार की छात्रवृत्तियाँ दे करके भी बच्चों को सहयोग करते हैं। मैं सोचता हूँ कि कई लोगों के भाग्य में आर्थिक संकट रहता है, लेकिन दिमाग उनका कमज़ोर नहीं होता है। मेरे अपने जीवन के अनुभव से कह सकता हूँ, जिसके घर में अभाव ही अभाव है, प्रभु उसके बच्चे में इसी विलक्षण बुद्धि पैदा करता है कि वो एक तरह से अपने आप को निखारता है और सबको इस चुनौती के लिए भी तैयार करता है कि अभाव जिंदगी में बाधा नहीं है, अभाव जिंदगी में तराशने के लिए एक रास्ता देता है। उस रास्ते को हमारा विद्यार्थी कैसे अपनाए, ये उसमें कॉन्फिडेंस कैसे पैदा हो, इसके बारे में सोचें। मैं सोचूंगा आपने विभिन्न प्रकार की छात्रवृत्तियाँ दी। मेरी विनम्र प्रार्थना है बंधु आप सबसे, और विशेष करके आप जिन्होंने ये विश्वविद्यालय शुरू किया है, इस विश्वविद्यालय को शुरू करने का आपका और मेरा मकसद इंसान पैदा करना है। ऐसे इंसान जो वास्तव में देश को बना सके, देश की हर व्यक्ति को देख करके समझ सके। इसलिए आपके बच्चों को फील्ड में ले जा करके भी हमारी उस दरिद्र नारायण के दर्शन कराओ, उसका घर और उसका परिवार देखो, उसकी रोजी रोटी देखो, उसके कपड़े देखो, उसका मकान देखो, और उसके कारण से उसमें जो एक तरह से सेवा का भाव पैदा होगा, वो उसे लगेगा कि मैं तो यहाँ खड़ा हूँ, अभी तक तो बहुत लोग बहुत पीछे खड़े हैं, उन्हें भी मेरे बराबर लाने का प्रयत्न करना पड़ेगा, तब जाकर के हमारा जो लक्ष्य है उस हम लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। मैं आप सब बच्चों से भी निवेदन करता हूँ कि भगवान ने ये जो घड़ी बनाई ना, ये 10 तारीख और 12:30 बज गई 2023 की मई की, ये दोबारा नहीं आएगी, ये दोबारा नहीं आएगी। भगवान दोबारा आ सकता है, सब चीज़ें दोबारा लाई जा सकती है, लेकिन ये समय की घड़ी की जो रफ्तार है ये दोबारा नहीं आएगी। और इसलिए यह जो समय है वो हमें समय का सदुपयोग करके हम उसको अधिक से अधिक अपनी क्षमता को कैसे बढ़ा सकते हैं, इसकी तरफ ध्यान देना पड़ेगा। एक एक क्षण कैसे उपयोग हो इसके बारे में सोचना पड़ेगा। हमारे देश में अभी तक जो मेरा अनुभव है, समय और समय की पालना करने की आदत अभी तक नहीं बन पाई। मैं जिन राजनीतिक पार्टियों में काम करता हूँ वहाँ मुझे ये लगता है कि लीडर देर से तभी आएगा जब लीडर कहलाएगा। ये देश का दुर्भाग्य है। अगर हम समय की पालना नहीं सिखा सकते, समय के अनुसार काम नहीं कर सकते, तो हजारों लाखों लोगों का वो बेशकीमती समय कैसे बर्बाद हो जाता है, जो देश के विकास में लग सकता है, देश की तरक्की में लग सकता है, देश के काम में लग सकता है, उसको लगाने के लिए आदत डालनी पड़ेगी। और इस कारण से मेरा विशेष आग्रह है सारी जी आपको और मोदी जी आपको, जिस मन से आपने संस्था स्थापित की है, धन तो दुनिया में बहुत लोग कमा लेंगे, लेकिन इस रास्ते के आधार पर जो व्यक्ति बनाओगे ना, वो आपकी सबसे बड़ी पूंजी बनेगी और उस पूंजी को संभालने का प्रयास करो। मैं उन सब शिक्षक भाइयों को भी बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ कि जिन्होंने इस रास्ते को चुन करके इस रास्ते के द्वारा देश निर्माण के बारे में अपना मन और बुद्धि बनाई है। मजबूरी में मास्टर बन गए होंगे, बन गए होंगे, कोई बात नहीं, लेकिन बनने के बाद भी विचारों में बदलाव किया जा सकता है, बनने के बाद भी विचारों में तरमीम हो सकती है, विचारों के आधार पर हम आगे कुछ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे एक बार कुछ हो गया तो वो नहीं होगा। जीवन परिवर्तनशील है, जो चाहे जिधर मोड़ दो, ये ताकत ईश्वर ने इस मशीन में दी है। अब कौन इस मशीन का उपयोग कितना करे ये उसके ऊपर निर्भर है। पुर्जा एक नहीं बदला, एक पुर्जा नहीं बदला, भगवान ने सबको सारे पुर्जे दिए हैं। अब ये हमारे पर निर्भर करता है कि इनका उपयोग कैसे करें और कैसे करें, अपने लिए नहीं, अगर मुल्क और मुल्क के रहने वाले लोगों के लिए नहीं कर पाए तो अपने लिए तो जानवर जीता है, फिर हम काय को इंसान बनकर के इस धरती पर आए हैं। हमारा कुछ करने का मकसद है, उस मकसद को पूरा करने का प्रयास करो। अकेले भी चलागा कोई चिंता नहीं। कल रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती मनाई है, हमने लगा ना कि एक व्यक्ति क्या नहीं कर सकता है। अभी तो 160 साल पहले ही पैदा हुआ व्यक्ति है, अभी तो कई लोगों ने उसे देखा होगा। जब वो व्यक्ति इस प्रकार का काम कर सकता है तो हम में भी वो सब चीज़ें तो है। अब ये हम पर निर्भर करता है कि हम उसका उपयोग कैसे करें और कैसे अपने आप को इसके लिए तैयार करें। एक बार फिर विश्वविद्यालय के सभी बंधुओं का मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। आप सब लोगों ने बहुत अच्छा कार्यक्रम पेश करके बच्चों में सब प्रकार का, मैं सोचता हूँ कि हर बच्चा कोई टैलेंट बन करके नहीं गा, जीवन का हर फील्ड है, जो जिस फील्ड में से उठा लेता है और आगे बढ़ जाता है वो वही तरक्की कर लेता है। और इसीलिए विश्वविद्यालय और विद्यालय में को करिकुलर एक्टिविटीज़ को और खेल को इसीलिए दिया है कि हो सकता है इस बालक में यहाँ प्रतिभा नहीं निकल रही है, वहाँ से निकल सकती है, उस बच्चे में ये विशेषता को आगे बढ़ाया जा सकता है। तो मैं सोचता हूँ विश्वविद्यालय उन सब प्रकार के बच्चों के सब प्रकार के गुणों को पहचान कर उनके गुणों के अनुसार आगे बढ़ाने का रास्ता देने का नाम विश्वविद्यालय है। आपका बहुत बहुत स्वागत।